आज के इस दिवस पर आप सभे को नेता जी सुभाष चंद्र बोस की जन्म शताब्दी की बहुत-बहुत आपधिक शुब काम नाएं और ऐसे महान लोग, ऐसे महान व्यक्तित्व, जो हमेशा एक प्रिड़नात रहते हैं और जिनसे किसी देश की और किसी जाती की, जाती का मतलब कास्ट नहीं है, जाती का मतलब है पूर एक भारत, मनुश्य जाती की बात करना हो उनकी वो पहचान होते हैं, उसको वो दिशा निर्देश भी देते हैं, उसको परिभाशित भी करते हैं ऐसे लोग केवल contributions नहीं करते, वो अपनी चेतना से भी हमें परिभाशित करते हैं, और ये व्रकता है उनकी चेतना ही होता है, चेतना ही महत्वपूर्ण होती है, जो हमेशा राष्ट्र की धाराओं को या उसके अंतर धाराओं को परिभाशित करती हैं, उसको अग्रसर करती ह और हमें एक जीवन जीने का, उत्सापूर्ण जीवन जीने का, एक गर्व से भरा हुए जीवन जीने का, वो एक मतसद भी देती हैं, हमें लक्ष देती हैं कि मनुष्य जीवन के अर्थ क्या है, ये जो सामने आप चित्र देख रहे हैं, अपनी स्क्रीन पे जो कुछ आप देख रहे हैं। उससे दो बातें बड़ी स्पष्ट रूप से उभर कर आती हैं। उनकी हुई है। और जिन कपड़ों में आप देख रहे हैं, जब वो प्रेजडेंट नियुक्ट हुए थे, इलेक्ट हुए थे इंडियन नैशनल कांग्रेस के। और उसके बाद वो कैसे उसको छोड़ करके जाकर के इंडियन नैशनल आर्मी की उन्होंने स्थापना की और वहां पर आकर के जिस तरह के उन्होंने विवस्थाएं की, जिस तरह के युद्ध किये, जिस तरह से लोगों को इंपायर किया और जिस तरह का प्रभाव उन्होंने ब्रिटिश कॉर्वर्मेंट पे छोड़ा और दवाब छोड़ा वो हम सभी के लिए बड़ा ही जानना महत्वपूर्ण है ऐसे विशेश लोगों की जन्म दिवस को उनके बलिदान दिवस को हमें अवश्य स्विकार करना चाहिए क्योंकि ये किसी भी देश के मुल्य होते हैं इनके बगार इनके बेना हम ना तो अपने अपने चेतना को परिभाशित कर पाते हैं नहीं हमारे पास कोई बहुत उत्साह पूर्वत चीने की संभावना होती है अग्रसर होने की संभावना होती है तो इसलिए आज हम अपनी और से आप सभी की और से नेतादीश सुभाष चंद्र बोस्ची को जो कि भारत की प्रत्म स्वतंतर सर्वकार के जनक हैं सर्वकार संस्कित का शब्द है सर्कार में लिख सकता था लेकिन सर्वकार थोड़ा सा जादा बेहतर शब्द है जो अपने अर्थ को जादा व्यापक दृष्टी से देता है क्योंकि सर्व में सब समाहित है और सर्कार में सर्व में सब कुछ समाहित नहीं होता अधिकार की भ पतंतरता नहीं अगर किसी ने किसी सरकार को स्थापिक किया या हम कहें कि भारत की पहली सरकार गवर्मेंट कौन सी थी, इंडिपेंडेंट गवर्मेंट कौन सी थी, तो हमें मानना पड़ेगा कि सुभाष चंद्रबोस ने जो आजाद हिंद पौज के माध्यम से जिस सरकार क स्थापना की है वही independent comment कहलाएगी वाकी तो सब जो है हम सभी जानते हैं कि transfer of power रहा है वो वस्तुता है कभी नहीं और अभी भी नहीं है तो बहुत सारे प्रश्म बहुत सारी चीजें बहुत सारी जो व्यवस्ताएं हैं या बहुत सारी घटना हैं जिनके बारे में हमें मालूम नहीं होता हम जानना भी नहीं चाहते लेकिन ऐसे मौके हमें मिलते हैं जब हमें विद्वान वक्ता अभी मिलता है, कि वो सरल रूप में हमारे साथ सांथा करते हैं, तो हमारे ज्ञान के भी वृध्धी होती है, और हमें एक अपने इतिहास के प्रती आश्वस्ती भी होती है, क्योंकि अभी तक इतिहास जो भारत का लिखा गया है, वो बहुत दोश्पूर्ण इतिहास रहा है लेकिन हमें कहीं न कहीं ऐसे इतिहास कार मिलते हैं, जो वस्तुता इतिहास को इतिहास की दृष्टी से लिखते हैं, ना वो निंदा न स्तुती, ना वो किसी अजंडा से होता है, वो वस्तुता इतिहास कार होते हैं, ऐसे ही आज के हमारे इतिहास कार डॉक्टर बेरेंदर जो महाराज अग्रसेन पॉलेच जगाधरी में इतिहास के विभागा ध्यक्षण हैं और उनसे मैं परिचे अभी आप बात में कराऊंगा लेकिन दो तीन चीजे मैं आप लोगों के साथ और सांची कर लूँ एक स्लाइड और देखे जब मैं इतिहास कार के रूप में इतिहाथ की दृष्टी से आपसे बात करना चाहता हूँ और विशेश रूप से उनको जब आमंतृत करता हूँ ऐसे इतिहास कारों को जो निश्पक्ष रूप से अपनी बात रखते हैं ग्रिटिकल तरीके से अपनी बात रखते हैं तो निश्चित रूप से आप ये देखे कि दो एक लेटर है और दूसरी तरफ वो विक्ति है जो आजादी देने के लिए उत्सुक है इस भारत को आज उसके बारे में बाग की जाती है और जोहरलाल नहरू के द्वारा लिखा गया ये लैटर अगर ये सच है अगर ये यथार्त है तो आप देखे कि वहां पर उसके लिए शब्द क्या यूस किया गया है वार क्रिमिनल और किसको कहा गया है किसके लिए उनको war criminal घोशित किया गया है ब्रिटेन के प्राइमिनिस्टर के लिए एटली के लिए जिसके बारे में मुझे लगता है कि हमारे बात में चपचपचा होगी तो बात सामने आएगी उभर करके और उसके कोई न कोई कि अवश्य सुनने को मिलेगी तो यह बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि किस तरह की विपरीत परिस्टितियों में भी सुभाष चंद्र बोस ने अपने लक्ष को ध्यान में रखा इस देश के लिए इस समाज के लिए जो हो कर सकते थे वो उन्होंने करने में संगोच नहीं किया सुभाष चंद्र बोस के बारे में जो जानकारी और भी मैं आप लोगों के साथ जिश्चित दूट से सांजा करना चाहूंगा आज के मुख्य बक्ता के मादून से कि एक तरफ गांधी रहे दूसरी तरफ नहरू रहे और बीच में आप सुभाष चंद्र बोस का चेहरा देखें तो आपको उनके चेहरे के दिव्य अलोकिकता जलक्ती दिखाई देगी एक निर्मलता जलक्ती दिखाई देगी लेकिन बाकी दो चेहरों के बारे में कुछ भी कहना मेरे लिए उपत संभब नहीं है क्योंकि जब उनके साथ और सारी घटनाए घटी एतिहास में दर्स है उनको देख करके मैं ऐसे बात कह रहा है ये वो व्यक्ती है जो ये कहता है कि वन इंडीचल में डाई फॉर एन आइडिया बट एट आइडिया विल आफ्टर इस डथ इंकार्नेट इटसल्फ इन ए थाउजन लाइफ ये भी बात है जिसकी वज़ा से आज हम उनको स्मरंड कर रहे हैं आज भी वो हमारी प्रेणा के स्रोथ है मैं मुख्य वक्ता को आमंटिश करूंगा चर्चा के लिए एक तरफ वो कहते हैं और इसका प्रत्यक्ष उधारन क्या है आज के जो अंदोलन चल रहे हैं जो हमारा आज का विशय तो नहीं है लेकिन फिर भी वो एक उधारन के तौर पर मैंने आप से बात की है तो सीक्रेट अफ प्लिटिकल बारगेनिंग इस तो लुक मोर स्ट्रॉंग दैन वट यू डिली आर और दूसरी तरफ हो कहते हैं कि इतल और जो हमसेंदी तो लुक मंद्टो करका जिखे च्छा नहीं को हुवर एक ही चीजै कि मेरा देश आजात हो भारती आजाद हो आज के मुख्य वक्ता से परिचे कराने के लिए मैं आमंत्र कर रहा हूँ डॉक्टर मदन राथी जी को कि वो आज के हमारे मुख्य वक्ता से हमारा परीचे करवाएं और उसके बाद का कारिक्रम उसके बाद जॉक्टर साथ जॉक्टर वेडिंदर सिंग धिलों जो हैं वो अपना वक्त अब देंगे और उसके बाद हम कुछ प्रश्ण भी लेंगे कुछ टिप्टियां भी लेंगे और फिर उसके बाद वोट अब थैंक्स जो है उसके बाद हम इसको कारिक्रम को पूर्ण दरेंगे डॉक्टर मदन राखी जी सर आप जुड़े हैं लगता है शायद नहीं जुड़े हैं शाब बीच में जुड़े थे या डिस्कनेक्ट हो गया होंगे तो उनकी ओर से इतिहास विभाग की ओर से और NCC की ओर से मैं डॉक्ट साब का हार्दिक अभिनंदन करता हूं स्वाधत करता हूं और हमारे साथ जुड़े हुए अन्य स सभी शोताओं का भी मैं स्वाधत करता हूं डॉक्टर विरिंदर सिंग धिलों इतिहास विभाग के अध्यक्ष हैं महराजय अभिरसेंग कॉलेज जगाधरी में और इनकी विशेष्टा यह है जैसे कि मैं बीच में भी कहा है हूं आप लोगों के कि निश्पक्ष और आलो ही विशेष्टता है नहीं तो समाने रूप से इतिहास बनाते हैं लेकिन तत्यों से सही जानकारी और सही द्रिष्टी देना यह जो विशेष्टा है यह डॉक्टर विरेंदर सिंग धिलों जी की है जिसके लिए मैं उनका हार्दे कभिनमदन भी करता हूं और मैं हृदे से उनका सम्मान भी करता हूं कि इस तरह के इतिहासकार बहुत कम उपलब्द होते हैं मैं काफी इतिहासकारों से मिला हूं सुना हूं जो केवल जिद में इतिहासकार भी बने हुए हैं जो भारतियता को स्विकार करने को तयार नहीं है और सबसे बड़ी बात मैं एक और कहना चाहूंगा इनके बारे में कि समाने रूप से इतिहासकारों का जो तैमाना होता है वो अंग्रेजी भाषा की terminology से होता है लेकिन विरेंदर सिंग धिलों जी के साथ ऐसा नहीं है जो भारतिय संदर्ब हैं भारतिय कि आप लोगों के साथ सांची करना चाहूंगा वो कहते हैं कि no real change in the history has ever been achieved by discussions करते रहें करते रहें लेकिन सचमुच वही हुआ कि स्वकंत्रता के नाम पर power transfer हुई वो independence से ही माइन में नहीं मिली और उसके बाद सारे देश को independence के नाम पर ध्रमित भी किया गया और फिर अलगलग तरह की विचार धाराएं हम देखते हैं जहां पर देश को हमेशा कही न कहीं टुकड़े टुकड़े में पांटने के प्रयास होते रहे हैं तो अस्टू इन सारे बातों को ध्यान में रखते हुए हम आज की चर्चा आरम करने जा रहे हैं और उससे पूर्व एक बात और मैं कहना चाहूँगा कि अभी थोड़ी देर पहले मेरे साथ एक मैडम की बात हुई यम्ना नगर में डॉक्टर गुरिंदर कौर हैं बॉटनी की प्रोफेसर हैं वहां गुरुनानक गल्स कॉलिज में उनके जो रेलेटिव तो रेलेशन में ही भास चंद्र बोस जी के साथ जिनोंने काम किया मिल के कंदे से कंधा मिला कर काम किया जो उनके 20-20 लोग थे उनमें से कर्नल प्रीतम सिंग के बारे में उन्होंने मुझे जानकारी थी और मेरे साथ उन्होंने एक उनकी फोटोग्राप भी शेर की है मैं समयता हूँ कि ये एक सही मौका है कि हम कर्नल प्रीतम सिंग जी को भी अपना श्रधांजली उनके प्रती अर्पित करते हैं। उनको भी स्मराण करते हैं, उनकी स्लाइड मैं बाद में शेयर करूएंगा क्योंकि अभी-भी वो मुझे प्राप्ट हुई है। जो भी जानकारी होगा वो लेक्षर के बाद मैं आप लोगों केसाथ सांजी करूएंगा लेकिन आप लोगों की और से, अपनी और से, अपने कॉलेज की और से, मैं करनल प्रीकम सिंग्जी के प्रती अपना शद्धांजली अट्पित करता हूँ. और उनको स्मरेंट करता हूँ, इसमें एक इसकनेक्ट हो गया है, मुझे उमीद है आप सब इसको सुन पा रहे होंगे, तो मैं आमंत्रिक करना हूँ, डॉक्टर विरेंदर सिंग्जी जिन्यों चीतों, कि वह हमें उनके व्यक्षित्वों के बारे में, उनकी उपलब्धियों के बारे में, और वो मूलता है, उनका चरित्र कैसा रहा है, किस तरह कि उनकी सोच रही है, उन सभी पे विचार प्र जो इस्तमाल कही है, तैस्ट जो जौरे लोग्या है, कि इन्समाल कही हूँा, क्यूद्ध मुनि गॉरे विठीट गीन्हें लुटू है के लिए धिए। ने गी ट्यूल गॉआन गया। एम रहे गली गज़े को एम्बाल केंट, and Dr. Ashutosh Anirasji. Dr. Madhan Rathi, the organizer, remained a cohort during my research days in Kurukshetra University, so his effort in arranging this webinar is quite laudable. I congratulate all departments and concerned organizations who played a key role in organizing this national webinar. First, a word about the topic of discussion. Angrish ji, I am audible to all na? DG, yes. First, a word about the topic of discussion, which I suggested to the organizers was transforming young minds in the true service of nation. Neeta ji on students and politics. But the one mentioned in the brochure and circulated wide WhatsApp message is a misnomer, I believe. It's my own perception. Neeta ji, Subhash Chandra goes, father of first independent government of India. The correct title would have been on Jawaharlal Nehru, father of first independent government of India. It's on historical facts. The topic which the organizers mentioned in their invitation is historically, factually incorrect. If we view the historical concept of father of first independent government of India, that was Jawaharlal Nehru, who first unfoiled the tricolor national flag on 26th January 1930 at Lahore and marked the day as Independence Day. It was Nehru who addressed the nation on Independence Day as interim prime minister and representative of free Indian people on 15th August 1947. So it would be a grave mistake to weigh two great freedom fighters, Neeta ji boss and Nehru, in the weighing machine of present realities. Deliberating on such a false historical notion would be the biggest disservice to the nation and also to the academic world. Giving agency to an individual would be like hurting billions of troops all who fought for the freedom of of India. No individual was responsible for the first independent government of India. It was we, the people of India. हम भारत के लोग, जैसा की हमारे समीधान की जो प्रस्तावना है, प्रिम्बल, तुदी कॉंस्तुशन आफ इंडिया, जिसमें जन जो भारत राश्ट्र है, वो अपने लिए एक स्थान बनाता है और वही वास्तव में भारत के स्थापना के First Independent Government of India जो जिसके स्थापना की गई है वो हम भारतियों ने की है, हम भारत के लोगों ने की है, हमारे पूर्वजों ने की है किसी इंडिजन नहीं की है, किसी भी एक व्यक्ति का उसमें अगर हम एंफसाइस करते हैं तो हम अपनी डेमोक्रेटिक वैल्यू जो परजातंतरिक विचार हैं हमारे जो परजातंतरिक वैल्यू हमने इनहरिट की है since ancient India उनको हम किसी तरह आगहात पहुँचाएंगे, किसी तरह से हम उन पर चोक करेंगे जो हमारा समीधान बनाया गया, वो हम लोगों ने सुविकार किया हमने अपना राष्ट सुविकार किया, हमने आजादी ली किसी सुभास ने, किसी नहरू ने नहीं ली हम, we the people of India, हमारे जो पूरोज थे, जो उस समय पर, though I was not there बट हमारे पूरोजों ने ये काम किया है Our trust with destiny was marked by all freedom fighters सभी एक छोटे से छोटे शहर के एक freedom fighters से लेकर Jawaharlal Nehru, Nita ji, Bose, Ambedkar ji, सब लोगों ने इसमें अपना योगदान दिया राष्ट्र सभी का था और सभी ने उसमें योगदान दिया So it is very wrong to call somebody the father of first independent government of India So all the people of India were responsible for it Why do we need to create a parallel narrative? क्यों चाहिए हमें इस तरह का parallel narrative History में कि कोई फादर आफ नेशन को हम बनाएं Sorry, father of independent government of India It was neither an independent government जो गौवर्मन सुभाष्चंदर बोस ने फाउम की थी 21 October 1913 को Singapore में वो प्रोविशनल government of Azad हिं थी It was not first independent government of India I want to make it clear to all, everybody Why there is a need to create a parallel narrative About the father of first independent government of India Though it was neither an independent government Nor represented from the mainland भारत के भूमी से नहीं उसको बनाया गया था भारत के लोगों ने उसे नहीं बनाया था वो जो प्रोविजनल government वो establish की थी वो prisoners of war थे हमारे बिटिस चैनिक थे They formed that government with exploit जो भारत के निवासी South East Asia में रहते थे उनके दुआरा वो सरकार बनायी गई थी उससे हम hurt करेंगे जो agency हमारे भारतिय लोगों की थी जो लाखों करोडों लोग जेलों में रहे जिन्होंने sacrifice किया अंडे मान की जेलों में बर्मा की जेलों में बहुत से विदेशी जेलों में उन्होंने भारत के sacrifice के लिए किया चाहे वो Canada रहा हो चाहे England रहा हो तो हम क्यों करना चाहते हैं ये parallel narrative create हमें भारत के लोगों को democratic values को institutions का सम्मान करना चाहिए मेरा ये पहला वो है Why do we need to create heroes above democratic institutions हम individual core democratic institutions हमारी समीधान हमारे जो विचार है मोलिक जो हिंदुस्तानी संस्कृती के जो भारतिया संस्कृती है उसके जो मूल तत्व है हम उन से उपर किसी व्यक्ती को क्यों बिठाना चाहते है उससे हम अपने इन मोलिक विचारों को अपनी संस्कृती को आगात पहुचाएंगे ये नहीं हमें करना चाहिए आशुदोजी मैं बहुत समाच आँँगा आपसे पर ये सत्व है हमारी संस्कृती का विचारों की स्वतंकरता विदाउट हर्टिंग दे शिलिंग्स अफ अदर तो आज जो हम बात करेंगे और जिस पर मैं एंफसाइज करूंगा वो होगा ट्रांस्वार्मिंग यंग माइंड्स इन ट्रू सर्विस ओफ नेशन जो हमारे युवा हैं जो हमारे प्रेना श्रोत हैं आगे फ्यूचर हैं हिंदुस्तान के वो कैसे भारत के लिए एक ट्रू नेशनल सर्विस कर सकते हैं इस संदर्व में सुभास चंदर बोस का एक बहुत महत पूरण वक्त मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा जो मैंने नेशनल मुजियम करकता के आर्चाइब्स में पढ़ा था वो है 19 अक्तुबर 1929 को उन्होंने लाहोर में जो स्टुडेंट कॉन्फरेंस के प्रेजिदेंशिल एड्रिस दिया था आज मैं वो आपके साथ साजा करूंगा इसके लिए मेरा जो इंटेंट है अधिस प्योर्ली अकैडमिक अन्रेशनल इफ अधर्वाइस एक वोड़ कॉज एनी इमोशनल अपहीवल प्रेजिदेंशिल एड्रिस दिया था लाहोर के स्टुडेंट कॉमुनेटी को 19 अक्तूबर 1929 का जिसका टाइटल उन्होंने रखा था स्टुडेंट एड्रिस तो ये जो वक्ते वैं उन्होंने वहां पर लाहोर में 19 अक्तूबर 1929 को दिया था उसमें वो सबसे पहले अपने उदेश्य को जस्किफाइग करते हैं कि क्यों लाहोर के स्टुडेंट कॉमुनेटी ने उन्हें बुलाया है क्यों परपस क्या है उनका समन करने का कलकत्ता से लाहोर जो लाहोर के उर्गनाइजर्स थे स्टुडेंट कॉन्फरेंस के वो कहते हैं सुभाष चंद्रपोश जी कहते हैं कि उन्होंने मुझे इसलिए आमंत्रित किया है ताकि मैं यंग माइंड्स के साथ यूथ पंजाब के साथ इंटरेक्ट कर सकूँ और मैं इसके लिए धन्यवादी हूँ पंजाब के लोगों का और क्योंकि बंगाल और पंजाब दोनों में बहुत से मामलों में एक रूपता रही है बंगाल जो सबसे पहले अंग्रेजों का गुलाम हुआ और पंजाब जो सबसे बाद में गुलाम हुआ लेकिन दोनों ही जगे के बंगाल के और पंजाब के युवाओं ने संघर्ष करके अंग्रेजों को भारत से बाहर निकालने में एहम भूमिकाने भाई है तो सुभाज चंदर को उस अपना वेक्तव वे जो प्रेजिदेंशी लैडरेस देते हैं वो शुरू करते हैं जो उन्होंने जतिन दाज इनको बोलते थे उनके लिए और जो उनके साथ बंगाल के युवाओं का जिन्होंने हमारे बंगाल के क्रांतिकारियों को युवा क्रांतिकारियों को अपने दिलों में अपने घरों में और अपने विचारों में जगे दी है वो इस बात को भी वेक्त करते हैं कहते हैं कि मैं इस चीज़ से भी बड़ा एन्वी करता हूँ इर्शा करता हूँ कि जो मौडन ददीची बोलते हैं जतिन दास को वो मौडन ददीची की जो तपस शेत्र रहा पंजाब रहा मैं इस चीज से बड़ा इर्शा करता हूँ कि मुझे वो अफसर नहीं मिला जो जतिन दास को मिला और उन्होंने पंजाब को अपनी तपश्या की भूमी बनाया राश्र सेवा के लिए और वो उन्हें ददीची कहकर संबोदित करते हैं वो फिर आगे एफसाइज करते हैं कि किस तरह से पंजाब और बंगाल ने जो युवाओं ने परियास किया उससे अंग्रेजों के हाथ से सत्ता निकलती जा रही थी और वो इस बात का आवान करते हैं फिर वो emphasize करते हैं कि किस तरह से बंगाल की जो साहिते हैं बंगाल के जो लेखक हैं चाहे वो रविंदर नाट टैगोर रही हैं या दूसरे अन्य लेखक रही हैं और जो बंगाल के युवा हैं वो किस तरह से बटु केश्वरदर भगत सिंग जैसे करांतिकारियों से उनके लिए वो धन्यवाद देते हैं पंजाब के उनका इसके बाद वो बात करते हैं कि किस तरह से जो पंजाब के हिरोaller हुं है जाहे वो महराजा रंजीत सिंग रहे हों या सेंट्स रहे हों पंजाब के उन्हों ने किस तरह से बंगाल की संस्कृति को एक भारतिय संस्कृति में परवर्तित करने में एहम भूमिका निभाई है। उनका मैं कोट इनकोट करता हूं वो कहते हैं फ्रेंड्स, I shall make no apology if in this discourse I refer at length to political questions and edwards to answer them. उनकोट वो कहते हैं कि दोस्तों मुझे इस बात की कोई apology नहीं है, कोई शमा नहीं है कि मैं अपने वक्तवे में अगर राजनितिक परसनों पर परसन चिने लगाऊं, जो राजनिती हम हैं, उसमें युवाओं की भूमिका एहम हैं, वो इस पर बल देते हैं. और वो कहते हैं कि चितरंजन दास जो उनके राजनितिक गुरू थे, दिन बंधू चितरंजन दास, उन्होंने कहा है कि वो सुभाशन दे बहुत कोट करते हैं और उन्हें कहते हैं कि C.R. दास ने कहा था, लाइफ is one whole and therefore politics cannot be separated from education. जीवन जो है, एक ही है, वो पूरा होल, पूरा होना चाहिए और उसमें राजनिती से हम सिक्षा को अलग नहीं कर सकते और सिक्षा से राजनिती को अलग नहीं कर सकते. वो फिर emphasize करते हैं किस तरह से British government ने जो ban impose कर रखा है, students का politics में participation को लेकर, ये वो कहते हैं कि participation जो politics में है students का, वो हटना चाहिए और क्योंकि ये राश्ट्य सेवा है, जब students national politics में भाग लेंगे, तो वो राश्ट्य की सेवा करेंगे, और इससे उनका जो राश्ट्य गतिव कि दिया हैं, उन में चरित्र बनेगा और वो भविश्य के political thinkers बनेंगे, politicians बनेंगे, इसलिए emphasize करते हैं सुभाष चंदर, बहुत इस बात पर बल देते हैं कि युवाओं का जो participation होना चाहिए राश्ट्य में वो बहुत आवश्ट्य है, क्योंकि इस से उनके चरित्र बनाने में, उनके manhood में, और वो कहते हैं कि ये सिर्फ भाग लेना ही नहीं, thought without action cannot suffice to build character, वो फिर कहते हैं कि हिस्सेदारी होनी चाहिए और उस हिस्सेदारी के लिए क्या मापदंड होने चाहिए एक अच्छे विद्यार्थी के, इसके बाद वो emphasize करते हैं कि किस तरह से जो युव युवाओं का student moment है, वो पूरे हिंदुस्तान में उसका genuinely growth हुआ है, 1920s में, 1929 में, और ये कहते हैं कि ये बहुत ही महत पूरण कदम है, जो भारतिय विद्यार्थियों ने इसके लिए किसी भी प्रांत के हो, चाह महराष्ट के हो, चाह बंगाल के हो, चाह पंजाब के हो, स सभी युवाओं का इसमें बहुत भागीदारी है, और वो कहते हैं कि ये एक ऐसा occasion है आज जब आपने हमें यहां आमंतरित किया है, जब हम इस बात को खुल के कह सकते हैं, कि ये अफसर मिला है आपको राष्टर की सेवा करने का, और यहां से आप एक राष्टर का निर्मा कर सकते हैं, जो स्वतंतर होगा वैचारिक तोर से, स्वतंतर होगा राष्टिक तोर से, समाजिक तोर से, आर्थिक तोर से, तो फिर वो एक caution भी देते हैं, कि जो Indian Penal Code अंग्रेजों ने लगा रखा है IPC, उसके कारण जो restrictions हैं, उससे कुछ restrictions लग जाती हैं student moment पर, लेकिन प भाशन ही राजा की स्टूती से करती थी, उसके बाद जो moment था, student moment था, वो भी colleges, universities में अधिकार लेता था, और वो एक बात पर और emphasize करते हैं, कि मैं इस बात का भी धन्यवादी हूँ आप लोगों का, कि आपने मुझे आमन्परित किया, क्योंकि मैं तो खुद एक expelled student हूँ, presidency college से, एक दूसरी university से, लेकिन फिर भी ये free atmosphere जो create हूआ है, student moments के दौरान, इस से एक आजादी मिली है, अभी वक्ती के विचार की, अभी वक्ती के विचार की, उसको उन्होंने बहुत emphasize किया है, फिर वो कहते हैं, कि आज का जो युवा आंधोलन है, उस पर परकाश डालते वो कहते हैं, कि आज का युवा जो है, वो restless है, impatient है, क्योंकि आज की जो स्थिती है, वो बहुत घातक है, और उसके अंदर एक ऐसा desire है, intense desire है, कि वो कुछ नया करे, कुछ बहतर भविश तला से अपने के लिए, और ये काम, सुभाश चेंदर बोस कहते हैं, ये काम एक यु का आंदोलन एक ऐसा आंदोलन बन सकता है, जो पूरंत राष्ट सेवा कर सकता है, वो कहते हैं कि ये कोई moment जो ये आंदोलन है, ये irresponsible boys, girls का आंदोलन नहीं है, ये आंदोलन एक जिम्मेदार आंदोलन होना चाहिए, ये आंदोलन thoughtful men and women, young thoughtful men and women का आंदोलन होना चाहिए, और इस आंदोलन की एक ही inspiration होनी चाहिए, to build the character of nation, to build the character of young, to build the personality and rendering true service, useful and effective service to the country, तो वो कहते हैं कि इसके लिए एक युवा को क्या करना चाहिए, इस तरह की सेवा दराष्ट की आगर करनी है एक युवा को, तो उसको क्या करना चाहिए, तो वो कहते हैं, Every student requires a strong and healthy physics, एक बच्चे को, एक युवा को, भारत के युवा को strong होना चाहिए, उसे healthy होना चाहिए, उसकी सेहत, उसे सेहत मंद होना चाहिए, इसके साथ साथ उसका जो चरितर है, वो sound होना चाहिए, उसका चरितर और उसका जो brain है, that should be full of useful information, healthy dynamic ideas, और ये जरूरी है, अगर ये उसके पास नहीं है, तो उसे भारत की चाहिए वो अंग्रेज सरकार है, या कोई और सरकार हो, उससे demand करना चाहिए, authorities से demand करना चाहिए, ये तीन essential ingredients of character building for national service should be given to the youth, पहला, strong and healthy physics, जो वो खुद से बना सकता है, दूसरा sound character and third brain full of useful information, healthy dynamic ideas, इसके अलावा वो एक suggestion भी देते हैं, वहां के लाहोर के जो students associations थे, उनको एक suggestion देते हैं, वो कहते हैं, कि आप लोगों को मिलकर एक cooperative सवदेसी stores बनाने चाहिए, ये दो महतपूरण कारिये कर सकते हैं आपके लिए, पहला तो ये जो student community है, उसको सस्ते और बहतर वस्तर उपलब्द करवा सकते हैं, दूसरा, इससे हमारी जो हत्करगा उद्योग है, जो industry है, home industries है, उनको encouragement मिलेग और दूसरा जो महतपूरण उदेशिया वो आप अपने suggestion के पीछे बताते हैं, वो कहते हैं, इससे विद्यार्थियों को, इससे युद्ध को एक experience मिलेगा कि किस तरह से वो cooperative stores को, cooperative society को चला सकते हैं, और इससे जो आए होगी, इन सवदेशी stores को चलाने से जो आए होगी, उ वो विद्यार्थियों के और community के welfare के लिए उसको इस्तमाल कर सकते हैं, और बड़ी सुन्दरता से वो कारियों का भी उलेख करते हैं, अपने वक्तेवे में हैं, कि किन कारियों में, किन community, student community welfare की activities में वो इस profit को लगा सकते हैं, जो वो सवदेशी stores से कमा सकते हैं, वो कहते है physical cultural societies बनानी चाहिए, जो योगा पर जो physical activities है, कुष्टी पर, दंगल पर, इन चीजों पर जो दे physical culture की societies establish कर सकते हैं, वो जिमनेजियम establish कर सकते हैं उस पैसे से, वो study circle ज्यान के केंदर वो स्थापित कर सकते हैं, वाद विवाद की societies का निर्मान कर सकते हैं, महतपूरण magazine को उसमें ला सकते हैं, music club बना सकते हैं, libraries बना सकते हैं, गाओं में विद्यार्थियों के लिए, इसके अलावा reading rooms बना सकते हैं, और social service league बना सकते हैं, जो अपने विचारों को ग्रामिन छेत्रों में पहुँचाएं, शेहरों में पहुँचाएं, और भारत की जनता की सेवा करें, देखें, आज हम कितना इन उदेशों से अनभीगे हो गए हैं, इसलिए अनभीगे हो गए हैं, क्योंकि हमारे करिकुलम में, हमारे वक्तव्यों में ये चीज़ें नहीं जलकती हैं, एक जो ये what's up university का जो ये fake news का culture है, इसने भी इन सब उदेशों से हम अनभीगे कर दिया है, फिर वो कहते हैं कि इस युवा आंदोलन का जो परमुदेशे हैं, वो है ट्रेनिंग future citizens of pre-India, और इसकी ट्रेनिंग करने के लिए एक vision होनी चाहिए, एक युवा की एक ideal society को establish करने के लिए, एक program of action and activities होना चाहिए, जिसके माध्यम से हम युवा को को त्यार कर सकते हैं और उस युवा को त्यार करके, sorry for the inconvenience, sorry for the inconvenience, there was some trouble, I hope I am audible now, am I audible? तो वो कहते हैं कि इस आंदोलन से, इस युवाओं के आंदोलन से, इस विद्यार्थियों के आंदोलन से, हम future citizens को train कर सकते हैं भारत के लिए, जिनकी एक vision हो ideal society की, हमारे युवा की आज कोई vision ही नहीं, he has two visions, एक अच्छी नोकरी हो, एक अच्छा घर हो, एक अच्छी लड़की हो, this he criticized कि हमें responsible युवा नहीं चाहिएं, हमें responsible युवा चाहिएं, जो एक vision रखते हो ideal society के लिए, उनका एक program हो, action के लिए, activities के लिए, जिससे कि वो भारतिय समाज की कल्यान कर सकें, उसके लिए य हैं कि हाँ, आप मुझसे ये सवाल कर सकते हैं कि आज हम स्वतंतर नहीं, तो हम ये कैसे कर सकते हैं, हम तो परिदहान हैं, British समराजी की अधीन हैं, तो हम ये कैसे कर सकते हैं, तो वो कहते हैं कि किसी व्यक्ति को to think and feel free, no bondages can stop him, किसी व्यक्ति को स्वतंतर से सोचने के लिए करने के लिए, कोई व्यक्ति पर इधान नहीं कर सकता, कोई सत्ता, कोई सरकार पर इधान नहीं कर सकती हैं उसको, तो वो कहते हैं कि let us be a complete revolution within you, let us thoroughly intoxicate with us divine of freedom, जो स्वतंतता है उससे, जो complete revolution तभी ही हो पाएगा, जब हम युवा एक ऐसा आंदोलन शुरू करेंगे, जिसमें हम खुद स्वतंतर सोच रखते हों, स्वतंतर विचार रखते हों, और हमारी एक विजन हो, अपनी किस तरह का हमने समाज का निर्मान करना है, इस तरह की वो आगे बात रखते हैं, फिर वो कहते हैं कि the only method of achieving freedom is to think free, is to feel free and let us opt for this complete revolution where we can, we can form a nation which is of vision, which is of quality, which is of community service, which is of dedication, truthful service to the nation would be then. अंत में वो अपने वक्ते वे के उधारन देते हैं चीन का, वो कहते हैं, देखे, I'll quote what he said, next door to us is China, let us therefore take a leaf out of its recent history. and see what the students in China have done for their country. Can we do the same for India? Unquote. वो कहते हैं कि हमारे पड़ोसी जो देश हैं, चीन, उसको देखे, उसके एतिहास से कुछ प्रेयना लीजिए, जो स्टूडेंट्स हैं, चाइना के जो विद्यार्थिया हैं, उन्होंने क्या कर दिखाया है अपने राश्टर के लिए, क्या हम वो कर सकते हैं अपने राश् स्टूडेंट्स ने free thought, free, with sound physique, sound mind and sound body, they travel to their villages, established factories there and started generating resources for the nation with the message of self-reliance and freedom, कि आतम निरभर बनिये, स्वातंतर बनिये और अपने लिए, अपने समाज के लिए, अपने राश्टर के लिए, सही देश भगती तभी है जब आप उसके लिए truthful, selfless service आप करते हैं और इसके लिए सुभाष चंदर बोस, भारतिय युवाओं को, विशेशकर लाहोर के student conference के सदस्यों को, student associations को वो कहते हैं कि चाइना से आप सीखिए, किस तरह से चाइना के युवा ने एक ऐसा राश्टर, शक्तिशाली राश्टर स्थापित कर दिया है जिसके, जिसकी connectivity है, rural or urban, जिसकी wish में एक पहचान बन गई है, और आज आप देखे, China holds widow power of the world, because उसने अपने आपको एक ऐसे स्थर पर, एक ऐसे आतम निर्भर लेवल पर अपने आपको गल्प कर लिया है, और सुभाष चंदर बोस, 1929 में ये बात कहते हैं, कि आप चाइना से, और चाइना से सीख कर किस तरह से उसके युवा ने एक ऐसा राष्ट्र क्रियेट कर दिया है, एक ऐसा राष्ट्र का दिर्मान कर दिया है, जो पूरा विश्व जिसका लोहा मान रहा है, फिर अंत में वो अपने वक्तेव को समप करते हुए, अपने वक्तेव क समाप्त करते हो कहते हैं there is no royal road to freedom path of freedom is a thorny path it is a path which leads to glory and immortality freedom means life and death in pursuit of freedom of glory of imperishable glory वो कहते हैं कि यह आसान डगर नहीं है जिस पर चल कर आप आसानी से इस पर जगह जगह पर कांटे हैं जो यह स्वतंतरता का मार्ग है और इसको हासिल करने के लिए आपको अपने प्राण भी अगर राष्ट के लिए ने च्छावर करने पढ़ जाएं तो वो भी कुछ नहीं है तो फिर वो कहते हैं कि स्वतंतरता जो है वो जीवन है मिर्तियू जो है वो आप हासिल कर सकते हैं और वो आपकी जो डेथ होगी वो ग्लोरी के लिए इंपरिशबल होगी उसको सदा के सदा जेनरेशन्स याद रखेंगे और इसी के साथ वो धन्यवाद करते हैं स्टूडेंट कानफरेंस और स्टूडेंट एशूशेशन्स का लाहोर का और वो कहते हैं कि अगर मेरे इस वक्तवे से किसी हिर्दय में चिंगारी उत्पन होती है तो ये मेरे लिए एक बहुत बड़ी उपलब्धी होगी इसी पर मैं अपने वक्तवे को समप करने से पहले एक दुशित कुमार की कवीता की कुछ पंक्तियां मैं अंकत करना चाहूंगा हो गई है पीर परवत्सी अब पिगलनी चाहिए फिर हिमाले से कोई गंगा निकलनी चाहिए मेरे सीने में नहीं तो आपके सीने में सही कहीं हो ये आग आग जलनी चाहिए धन्यवाद बहुत अच्छे बेहतरीन उनका बक्तव्य था और मुझे खुशी है इस बात की कि वो मेरे साथ हैमत हुए और उन्होंने इतिहासकार होने के नाते जो आलोचनात्मी ग्रूप से ये बात कहने की कोशिश की कि हम एक ही व्यक्ति को क्यों थोपना चाहते हैं राष्ट की चेतना पर और इस तरह का नरेटिव क्यों डिजाइन करना चाहते हैं और क्यों उसको डिवल्प करना चाहते हैं सारा वक्तव ये बहुत खूबसूरत था निश्चतुरूप से उसमें कोई संदे नहीं है और उन्होंने युवा के लिए जो प्रेणा बातें की ही है जो युवा के लिए उन्होंने चर्चा की है वो निश्चतुरूप से आदर की योगे हैं और किसी भी युवा को प्रेदित कर सकती है लेकिन एक जब इस तरह का विशे चुना जाता है और जब मैं बहुत responsible तरीके से तो विशे नहीं चुन था लेकिन निश्चतुरूप से मैंने शुरू में भी ये बात कही थी कि भारत के इतिहास कारों ने भारत के साथ नयाई नहीं किया मुझे नहीं पता आप इस मेरे बात से सहमादुत होंगे कि नहीं होंगे कि भारत के इतिहास कारों ने एक पक्षे इतिहास लिखा उसमें सब कुछ included नहीं था जस्टिफाई किया उनने और बहुत सारे ऐसे दोश हमारे इतिहास के कारण आए हमारे समाच में कि हम अपनी देश की परंपराओं से ही अलग होंगे आप मुझे प्रक्षुत्तर दे सकते हैं बात में लेकिन मैं आपको अपनी बात बता रहा हूँ हूँ वो सुनकर कि फिर आपके रविंदर पार उत्ताजीब भी प्रशन ले ले लेंगे जाए हमकी है मैं अब आमंत्रित करूँ है क्योंकि इतिहास बहुत दोशों से भरा हुआ है और अब जब हम RTI में NCRT से पूछने हैं कि ये प्रमान कहां से लिए आपने इन चीजों के प्रमान कहां से लिए तो उनके हाथ खड़े हैं तो कितना इतिहास ने इस देश के जिन युवों की हम बात करते हैं डिस ओरिंट किया है और उनको अपनी मूल धारों से ही काट दिया है उसके लिए इतिहासकार अपने दोश से बच नहीं सकते लेकिन वो चर्चा हम रखेंगे निश्चित रूप से रखेंगे और मैं बहुत सारे प्रमान आपके साथ सांजा करूँगा जहां पर इतिहासकारों ने किस तरह से इतिहास को पल्टा भी है गलत अवधारने दी है और एक ऐसा नरेटिव तयार किया जो मुझे मेरे जैसे व्यक्ति को तो बिलकुल स्विकारे नहीं है कम से कम जो संस्कित का व्यक्ति है तो उस पे हम जरूर चर्चा करेंगे निश्चित रूप से मैं स्वागत करूँगा लेकिन अभी क्योंकि हमारा विशे जो है और ये विशे इसलिए रखा था क्योंकि वो उन्होंने एक प्रयास किया कि भारत की स्वतंत्र सरकार बने अजाद इन फौज की सरकार क्या सकते हैं लेकिन वो किस के लिए है भारत के लिए और भारत की जो पहला जंडा लहराना या बनाना वो तो पावर ट्रांसफर के अंडर है इसलिए मुझे कभी भारत स्वतंत्र लगा नहीं कहने को याश्वतोश जी मैं जंडा आप जैसे विद्वान की बात सुनना मैं हमेशा आदर देता हूं बात को और माननेता भी देता हूं और अपने को करेक्ट करने की भी कोशिश करता हूं लेकिन मेरे हरिदे में जो इड़ा भी है और जो तर्फ्र भी मेरे सामने हैं उन दोनों को भ्यान में रखते हैं मैं बात करता हूं लेकिन हमेशा इस बात के लिए अपनी परंपरा की वजय से मैं तयार रहता हूं कि हमेशा विद्वानों से पूछें और अपने को करेक्ट करें तो मैं उस द्रिष्टी का विक्ति हूँ तो हम उस बात को आगे जरूर बढ़ाएंगे कि इतिहासकारों के इस नरेटिव को जो उन्होंने डिजाइन किया लेकिन उससे पहले मुझे लगता है गुपता जी कुछ कहना चाह रहे हैं और भी लोग जो प्रश्न करना चाहें लेकिन इस बात को छोड़ करें जो मैं और डाक साब कर रहे थे चोटी से बागे में आप मुझे इजाज़त दे तो महत्मा गाती ने बहुत सुन्दर बात कही थी आई फॉर आई विट्ट वोल वर्ट ब्लाइंट जिस तरह की डिस ओरेंटेशन पहले हिस्टोरियन ने की है अगर हम भी डिस ओरेंट करेंगे तो विल मेंग दो होल हमारी future generation वो समझ ही नहीं पाएंगी क्या उचित है क्या अनुचित है जो आज हो रहा है WhatsApp University और जो फेक न्यूस चलती है मीडिया में ठीक है मैं खर उस WhatsApp University का student नहीं हूँ ने ने मैं आपको नहीं कहा रहा हूँ अधर देता हूं तो इसी के साथ डॉक्टर रविंदर कुमार गुपता जी की और भी जो लोग अपनी बात डॉक्ट साथ के साथ सांशी करना चाहें या हमारा ज्यान बर्धन करना चाहें सुभाज ची को लेकर के तो उनका स्वागत जी सबसे पहले तो मैं बहुत-बहुत करता हूं एक बहुत ही सार गर्वित और विश्रेशनात्मक्त विवेचना के लिए लेकिन एक दो बाते मैं इसमें जूड़ना चाहता हूं जी पहली बात इतिहासकार के रुमे मैं उनसे चाहूंगा एक बात जब उन्होंने ये कहा कि जो आजाद हिन फोज की वो जो अब यह जो शब्द है ना प्रिजनर सव वार यह मेरे को कहीं ना कहीं चूता है क्योंकि यदि प्रिजनर है वो तो भी वो बना के से सकते हैं सचाहिए है इतिहासकारों ने को नहीं क्यों नहीं कहते इस बात को जवाब आपको मेरे से चाहिए ना जवाब देता हूँ फिर आप अपना वेक्तवय पूरा कर गिए देखिए सुभाज चंदर बोस ने आजान धिर्म फोज का या इंडियन इंडिपेंडिनेंस लीग का जो संगठन किया था वो जैपनीज साहिता से किया था और जैपनीज डॉकुमेंट हैं आप जब उनको पढ़ेंगे तो उसमें जो वर्ड लिखा हुआ है वो प्रिजनर्स ऑफ वर है तो हम वी केनाट गो प्योंड डॉकुमेंट्स डॉकुमेंट्स के बाहर नहीं जा सकता है एक हिस्टोरियन उसकी लिमिट है ये तो इस कारण से मैंने आई किसी एक डॉकुमेंट में प्रिजन वार लिख दिया गया किसी इस्टोरियन द्वारा क्या उसको हम करेक्ट नहीं जैपनीज गोर्मेंट द्वारा मैंने यह बात तरही है तो कोई लिखने वाला होगा सर प्रश्रे मेरा यह है कि जदी आप उनको कैदी बताते हैं यूद लड़ाई कैसे लड़ सकते हैं तो कहीं न कहीं मैं यह समझता हूं कि इतिहास के इन सब्दाओं को बदलने की आवश्च्टा है नमर एक दूसरी बास सर घ्लो साब आपसे करना चाहा हूं मैं कि जब आपने स्वास्चंद्र जी के रिफ्रेंस में चैना के स्वेंट की हो सकती यह बात लेकिन वह दो जार इकिस में सही नहीं है इसलिए हमें नए तरी को ढूलने होंगे इसकी बात अधि जब आशितों जी ने शुरू में कहा था एक रिफ्रेंस दिया था पास्चे की रिफ्रेंस था हलांकि वो किसान आंदोलन के बारे में मैं यह समझता हूं कि जदी हमने श्वास्चंद्र बोस जी की नीतियों को बनाया होता जिसका ढिलोधा आपने बहुत अच्छा सुन्दर विवेचना भी किया है कोपरेटिव नेस्टी आज भारत में जो यह किसान अंदोलन है यह कोंट्रेक्ट फार्मिंग वर्सिस कोपरेटिव फार्मिंग का प्रशन है किसान हमारा ग्रीब क्यों है क्योंकि उनके पैसों को उनकी वसलों को लोगों की वसलों को धन्ना सेट को मारे हैं बड़े-बड़े वो चाहिए इंडिया के धन्ना सेट हो तो हमने सवास चंदर बोश जी को तो पढ़ा ही नहीं है और मैं बड़े आपके विशे से अध्र कर रहा हूँ कि तुम मुझे खूंदो मैं तुम्हें अजादी ढूंगा और एक और बात में कहनाँ जाता हूं सब्सक्राइब कर रहा है कि वेचारिक मतबेट के होते हुए भी मान सम्मान कैसे दिया जाता है इसको यदि सीखना हो तो हमें नेता जी सब्सक्राइब कर दिया चाहिए कि वो कांग्रिस की अधक्षता चोड़ दें और उसके बाद जब वो विदेशों में चले गए और रंगूर में जब पहुच गए थे तो स्वाच चंदर बोस जी ने महात्मा गांधी के लिए बापू शब्द का प्रयोग किया था और यह कहा था कि बापू हमें आपके समर् को नकारा नहीं था लेकिन आज हम क्या देखते हैं कि वो कहीं गांधी बापू गांधी बेना सुवाच चंदर बोस हो जाता है और सिर्फ एक में बड़े दुख से कहरा हूं है आज कि एक सो पच्चीश में हम जैनती में आ रहे हैं सुवाच चंदर बोस जो सभी भारतियो लेकिन आज क्या हो रहा है आज बंगाल में सब colors कर दिवच के रूफ में दूसरा बंगाल सरकार दौरा राष्न नायक ब्रिव ulti 006 कि लूफ में लैट अनौज नाय कि ईसे रास्त को एक एक कोशिश कि हो हम दुर्भाग्ये से राजनीतिक पर्द कानों से उसका भी बटवारा कर रहे हैं मुझे तो एसा लग रहे कि आज कहने के लिए मैं चाहूंगा कि आप जिलो साथ इसके ऊपर भी बताएं सर ये पुलिटिकल शद्धानजली नहीं है ये एकडेमिक्शियंस की शद्धानजली है और वाकि हम एकडेमिक्शियंस का भी ये उपकर दाइसो बनता है कि यदि राजनिटी कार्नों से कुछ गलत हो रहा है तो उसकी और भी हम इंगिट करें उसकी और भी हम संकेत करें जी जी सर दिलो सब आपने रिस्पॉंड करना चाहिए रविनाश जी ने अपना माइक उन कर लिया है तीन महत्पॉरन बातों पर उन्होंने बल दिया एक प्रिजनर आफ वार जो हम टर्मनोलोजी इस्तमाल कर रहे हैं जो मैंने भी की देखिए सर उसकी लिमिट मैंने आपको बता दी वी केनाट गो ब्याउंड डॉकुमेंट्स हां उसको एक ब्यूटिफाई करने के लिए हम जो शब्द इस्तमाल करें वो थोड़ा सा लिब्रल हो लिब्रल सरल हो लोगों को समझाए वो हम कर सकते हैं इस्तोरियन मैंने आपको अपने रिस्टिक्शन बता दी दूसरा जो सवाल है कि चाइना की उन्होंने बात की कि चाइना की जो प्रेजेंट कंडिशन है वो देखे युवाउं को बोलन हम क्यों गलत चीज़ें सीखें सर हमारी संस्कृती ने हमेशा सदियों से वही बुड़ायों को तो हमने छोड़ दिया सुर theor को हमने चोड़ दिया है सारी उइंड़ायों को अ 1993 को हमने चोड़ दिया है सब चीजों कंड़िया है हमने अच्छी चीजी के लेगी तो हम उन युवाउं से प्रेना लें कि वह जाकर आपने गनद üzerine हम किस तरह का युवा कर पर किस तरह का यूवा हमने प्यादा कर दिया है किस तरह की शिक्षा हमने दे दी है उसे चाहे वो कोई भी कारण रहा हो मैं कारण पर नहीं जाओंगा पर क्या हमें नहीं प्रेज़ना देनी चाहिए अपने यूवा को एक अच्छा साउंड फिजिक होने की आज बच्चा सो मीटर नहीं भाग सकता है वो धक जाता है मैं पिछले दिन हो NCC के अपने कॉलेज में ट्राइज देख रहा था बहुत से बच्चे सो मीटर नहीं भाग सके पंदरा सो मीटर नहीं भाग सके क्या साउंड फिजिक के बगार करेंगे वो दूसरा वो जब तक वो थौटफुल अगर सब्स्राइब भी कर दी हैं उसको रीडर कितने हैं वो यहीं एमफसाइज करते हैं वो कि भया हमें अपने युवाव को दिमाकी तोर पर मनोबल पर उसके कॉंसियसनेस को उसके हाटों को पैरों को मजबूत करना है ताकि वो राश्टर की सेवा कर सके और सर्थ जो आ इंडिजल ने अपनी जिम्मेदारी समझी आज हमने सारी जिम्मेदारियां सरकार पर सोंप दी हैं कभी हम स्मार्ट कार्ड बनवाते हैं उनसे कभी आधार कार्ड बनवाते हैं कभी अपना कुछ और बनवाते हैं जब हमने अपनी स्वतंतरता को सरकार को दे दिया है उसको identify करने के लिए दे दिया है सब कुछ उसको करने के लिए दे दिया तो हमारा क्या रह गया करतवे इस राष्टर में हमें अपने करतवे को पहचानना चाहिए एक नागरिक होने के नाते मेरी बहुत सी fundamental duties हैं जो समिधान के article 51 A में दी गई हैं बहुत से ऐसे करतवे हैं उनको हम दर के नार कर देते हैं सिर्फ अधिकारों की बात करते हैं हमारे करतवे क्यों पूल जाते हैं हम और यूवा को तो सब्से पहले अवगत करवाना चाहिए हमें इन करतवें से ताकि वो राष्टर की सेवा कर सके यही सेल्फ लेफ सर्विस है जिसकी सुभास चंदर बोस बात करते हैं और आज के दिन आपने बंगाल की राजनिती की बात की उस पर भी मैं कुछ अपनी टिपनी रखना चाहूँगा आपके स्मक्ष बंगाल में जो हो रहा है सर वो इस अभी election है मार्च एप्रेल में उसके बाद सब शान्त हो जाएगा अगली साल देखिएगा आप वहाँ वहाँ कोई सुभास चंदर बोस को याद करने निवाला होगा सिर्फ माला पहनाने वाले होंगे अब सिर्फ क्योंकि उसका राजनिती करन करना है यही सबसे जो politics और education का समन्वे होना चाहिए उस पर मैंने emphasize किया सुभास चंदर के विचारों को लेकर लेकिन आज हमने education को politicize कर दिया है और politics को education based कर दिया है यह दोनों ही चीज़ें नहीं होने चाहिए हमें अपने युवा को properly educate करना चाहिए अपने आइडिल्स के बारे में अपने मूल तत्वों के बारे में जो हमारी भारतिय संस्क्रिती के मूल तत्व है और उसके अंदर जो मूल तत्व है वो हमारे समीधान में हमारे विचारों में हमारी आत्मा में शुरू से समाए हुए है आप अंदर से भारत के किसी वो जिस तरह हनुमान जी ने अपना सीना निकाल कर राण और सीता जी को दिखा दिया था आगर हम भारतिये अपने सीने को चलनी करके दिखाएंगे तो हमें भारतिये मूलतत्व मिलेंगे, दया का भाव होगा, करोना का भाव होगा उसमें, आप देखिए पिछले करोना के जब लोगड़ें डिपेंडेंट होने के सरकार क्या क्या करेपी हमारे लिए और क्यों करें वो करने के चक्र के दो हमारा फाइदा उठा रही है I hope गुप्ताजी मैं आपके जवाब देपाया मुझे लगता है कि बाकी लोगों के भी विचार ले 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 थोड़े सी किपनिया प्रोफेस्टर अविनाश जी बिहार से हैं बिहार उनिवर्ट्री में और दर्चुन के हैं सब्सक्राइब करने का जो प्रयास किया है मैं आरंब करता हूं रविंद्र जी के उस प्रश्ण पर प्रिजनर्स ऑव वार पर इन फैक्ट यहां पर दो बातें आती है कोई भी है कि विजित जाती या विजित्स देश तब तक विजित नहीं माना जाता है जब उसको मन और तन दोनों पर अधिकार हो जाए उस दोनों तरब से और उनके अंदर भारतियता समाहित थी और हमारे जो है शुभाष चंद्रबोस जी का योगदान यह है कि उन समस्त प्रिजनर साववार को एक बार फिर से मोरालाइज करके रास्ट के धरा में समलिक करने का जो श्राग्य प्रयास किया है उसके कारण ही उनके पास एक बली सार सेना खड़ी हो चुकी थी क्योंकि जब तक आप पूरे इत्याहस देखे ना पने उसकाल का तो आप देखेंगे कि हमारा पूरा जन्मानस परतंत्र नहीं हुआ था क्योंकि हमारे अंदर हमारी सभ्यता और संस्कृति का जब तक गर्व हमारे पास रहेगा जब तक उनका ग्यान हमारे पास रहेगा तब तक हम पूरे तोर से जो है परतंत्र नहीं होते हैं पूरे तोर से गुलाम नहीं होते हैं ठीक उन्होंने जिलन साहब ने बड़ी अच कि उन्हों ने उन्सारे नियुद्ध जिवन शर्क प्रदान की युडनी आपनी सेना खडा की जो बृटिस्थे के अगया सुने जी, धन्यवाद सर्थ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, हमारे साथ प्राचारे प्रमोद वाजपई जी जुड़े हुए हैं, जगाजरी कॉलेज से महाराज अगरे सेंथ कॉलेज के प्रिंसिकल हैं, हम उनका भिनंदन करते हैं, स्वाधत करते हैं, और इस चर्था की बात्चित है, कोई और अपनी बात रखना चाता है, तो प्रोफसर जलों से σचब रखना है, तो प्लीज अपनी बात रख सकते हैं, संभशेप में, किसी की की कोई जग्यासा हो, प्रश्नों हो, यह इस सेमिनाड प्रश्नों के लिए किये जाते हैं, जग्यासा बनाने के ल तो यही है कि हम गुणों को स्थापित करें और दोशों को निकालें। जिसे भारत में संस्कार होता रहें। और उसमें गुणों की स्थापना हो और दोश उसमें से निकलें। तो यदि किसी और की कोई टिपनी है या कोई विचार है तो सांचा करें। नहीं तो फिर एक अंतिम बात कहके मैं और वाजपे जी से ज़रूर निवेदन करूंगा कि संक्षिप टिपनी को ज़रूर करें। मैं आपके साथ एक सांचा करना चाहूंगा जो मुझे कि जैसा कि मैंने शुरूर करें ये स्लाइड मुद्भा ओके मैं चाहता हूं कि ये मौका मैं लेना चाहता हूं। डॉक्टर बेरेंदर ची मैं चाहूंगा कि आप उन मैटम से क्योंकि वो यमना लेगर से ही है तो उनसे जुरूर कभी इस विशे में चर्था करें। और प्रितम सिंग ची जो ब्रिटिक्श इंडियान आर्मी से प्रिशिक्शन लेने के बाद 1936 में कमिशन पाकर के इंफेंटरी यूनिट में कैप्टन यूप हुए थे। और मतलब यह पूरा उनका एक बायडाटा है कि किस तरह से उन्होंने सुभाचंदर बोस के साथ काम किया और उनके अत्यांत विश्वस्त जो करनल्स हैं उन में से वो थे। और यह आप पूरा का पूरा नोट जो है उनके उपर लिखा हुआ है और हम सभी देख सकते हैं कि उनको नवंबर एक डिवीजन हेड़क्वार्टर यूनिट में लेटिनेंट करनल के पत्तर लिख किया गया और बर्मा वा आसाम में यह हैं अंग्रेजों के बिरूब और शौरे को देखते हुए आजाध इन सरकार की ओद से उनको सरदारे जंग की उपाधे से समानिक किया गया और 1945 में पांच अन्य अफसरों के साथ सरदार प्रिकम सिंग को भी नीताजी के साथ रूस जाने के लिए वहाँ नया मोर्चा खोलने के लिए चुना गया हवाईजाज की सुविधा ना मिल पाने के कारण 17 अगर्स 1945 को सैगाउन सिद में इन्हों ने अपने साथियों से विदाई ली किन्तु हनोई से आगे नहीं बढ़ सके मुझबूरन इनको अपने साथियों के साथ मिलिटिश हकूमत के आगे आत्म स्वर्पन करना पड़ा और अंग्रेजी फॉज ने सिंगापूर लाकर इनको जपानी युद बंदियों के साथ जेल में बंद कर दिया और उसके बाद इनको जब छोड़ा गया आजाद हुए म उसके बाद इनका भारत सरकार ने इनके कॉंटिबूशन को रेटेगनाईज किया और जब इन्होंने इनका देहा वसान हुआ है तो उस वक्त गौर्वर्मेंट आफ इंडिया की ओड से इनको पूरा राष्टिय सम्मान दिया गया आधी-आधी इस तरह की बहुत सारी बात आशुकेशी दो हजार बारा तेरा इस्वी में दो हजार बारा और तेरा इस्वी में एक सिकंड मैं अभी जुड़ता हूं एक सिकंड बस सॉरी वो थोड़ी बैटरी लोग हो गई थी इसकी मेरे लाप्टॉप की आध दो हजार बारा तेरा इस्वी में इंडियन कॉंसिल आफ इस्टारिकल रिसेर्च ने फोर वोल्यूम्स में जो जितने भी हिंदुस्तान के फ्रीडम फाइटर्स हुए हैं उनका निकाला है और प्रित्म सिंग जी का भी उसमें जिक्र है तो विद्यार्थी और जो भी कोई रिसेर्चर है वो आई सी एच्यार की साइट पर जाकर उन्हें थोरली पढ़ सकता है उसमें ऑथेंटिक रिकॉर्ड है इंडियन कॉंसिल आफ इस्टारिकल डिसेर्च ने कि और जाने से पहले डॉक्टर प्रमोद वाजपई जी को जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं प्राचारे हैं जगातरी कॉलिज में तो मैं उनसे निवेदन करूँगा एक जिपनी अपना आशीर बचन अपनी सद्भावना जो है वो हमारे साथ सांची करे बहुत बहुत धन्यवाद अंगिरस साथ और मैं देख रहा हूँ कि रमेश जी भी हमें दिख रहे हैं कल से जब से मुझे पता लगा कि धिलों साथ का वक्तब है उसमें तो मैं थोड़ा उसाहिर भी हो रहा था मुझे सवेरे याद नहीं रहा और मैंने करीब साड़े क्या आप पौने बारा जुड़ पाया या एकदम से याद किया तो मैंने कहा कि चलिए जुड़ते हैं देखते हैं नेता जी के बारे में तो मेरा कोई अधिकार नहीं है बोलने का क्यूंकि मैं न तो इतिहास का विद्यार्थी हूं और एक समाज वैग्यानिक होने के नाते आज इसे उसका सवाओने बहुत प्रश्वियान पर यह बहुत स्तु्ट्य प्रयास है और इसने लोगों ने सहभागिता की हैं उनस सब का और। मैं प्रेश्चन देख रहा था श्र एक बार बहुत इन्नॉसेंट किया गया है और बड़े अच्छी तरह से विश्लेशन किया गया है और प्रस्तुती भी बहुत अच्छी की गई है एक दो बाते जिसकी चर्चा हो चुकी है मैं उसको अन्रलाइन करना चाहूंगा कि नेता जी के आदर्सों के साथ में वर्तमान पीड़ी को कैसे जोड़ा जाए इस पर च प्रोजेक्ट में था और वहां के प्रोफेसर सायव ये थे और उनके पास जो नक्षे थे वो नक्षे उस समय के थे जब नेता जी के साथ में जो आजाद हिन्ध खाओज है उसको जपान सरकार ने मदद करने के लिए प्रवाइट कर आए थे व नक्षे क्यूंकि वो खाया था और वहां के जापनीज प्रोफेशर्स ने मुझे शेयर किया था कि जपान में नेता जी की कितनी इज़त है और कि तरह से जपान की राधर देबर टेकिंग प्राइड इन वाट जैपनीज डिड तु सपोर्ट नेता दीजे फर्स तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि उस समय एक ऐसा हमारा बेक्टी था जो ना सिरफ हिटलर के साथ दोस्ती करता है बलकि जपान सरकार की भी मदद लेता है और इतनी हद तक जाता है कि भारत सरकार डिकलेर कर देता है उसका हेटफार्टर साहिद अनमा निकोबार में बनाते है अगर मुझे सही याद है तो इतनी हिम्मत वाले बच्चे अब पैदा करना या बनाने पड़ेंगे फिर से क्योंकि एक नई तरह की क्रांती की जरूरत है नई तरह का विकास का इतिहास लिखे जाने की जरूरत है एक अच्छी समझ वाले युवा बनाने का दाइत तो भी तो हमीं लोगों के उपर है औ और इस विशह पर जो चर्चा हो जुकी मैं पूरी तरह से सहमत हूँ कि अभी हमें जिस तरह से क्रांतिवीर युवा चाहिए क्रांतिकारी युवा चाहिए वो आ नहीं रहे हैं भारतेंदु हरिश्चन जी ने बहुत पहले लिख दिया था कि सिक्षे तुम्हारा नाश हो तो नौकरी के हिद बनी अप्रोबस मतलब बच्चा पैसा होता है तो कहते हैं कि क्या बनोंगई जीनियर डाक्टर और बाबू क्लर्क टीचर इस से ज़्यादा फुलूट नहीं पाते देश के लिए सिखाने वाली माताएं मर गई खतम हो गई अभारत में बच्ची नहीं और देश के लिए जो अपने बच्चों की साहर्श कुरवानी देते हो उस तरह की भी माता-पिता कम हो गए हैं बहुत ज्यादा और सेना में भी जो जाते हैं इसके तरक तरक तो हो सकते हैं पर वो भी कैरियर के लिए जादा जाते हैं कि कैरियर बनाना है और यह सब तो अभी मैं इसको इस तरह से लेता हूँ कि हमें जो टीचर कम्यूनिटी है ह हम सब को अपने बच्चों में कुछ बीज डालने चाहिए इस तरह कि एक समझदार ही हुआ एक क्रांदिकारी हुआ जैसे दिल्लो साब ने भी कहा कि जो सारी रिर्गूरूप से फिट हो और हमारे प्रदान मंत्रे जी ने फिट इंडिया का चलाया हमने अपने कालेज में भी उसका उद्गातन किया था और बच्चों को यह कहा था कि सवेरे आदा घंटे कम से कम फिटनेस रेजीम एक डेवलब करिए पर अंगेर साथ एक सवाल साथ जो मैं एकसर बच्चों से पूछता हूं और मैं आज केर करना चाहता हूँ और मैं यह सवाल पूछता हूँ कि तो अब सुर्योदर से पूर उठ नहीं सकते रात में देर तक फिल्में देखते हैं या मुबाइल पे नेट्प्लिक्स और यह सब देखते हैं जो भी आ गया है आमेजन वगेरा वगेरा और बस मुझे पता नहीं किधर हम जा रहे हैं तो अगर मैं बच्चों तो होंगे नहीं जादा इस सभा में पर जो हमारी विरादरी के लोग हैं सिख्छक विरादरी के तो हम लोग एक रिजॉल्व अपने लिए ले सकते हैं कि नेता जी के आदर्शों की तरफ उन्मूप करें बच्चों को थोड़ा अच्छे बच्चे बनाएं देश के लिए समाज के लिए सोचने वाले बच्चे हमारे होम हमारी पीडी का निर्माण हो क्योंकि अब देश को दूसरी तरह के क्रांतिवीरों की जरूरत है जो टेक्नो क्रेट भी हो जो वैग्यानिक भी हो जो हर लिहाज से मतलब देखिए हमारे देश में इश्रों वगेरा में कितनी प्रगति हो रही है अभी डीर्डीों के भी काफी ऐसे प्रोजेक्स आएं है तेजस मिल्क बनके तयार है जिसके डिमांड बहुत ज्यादा है तो ऐसे बच्चे चाहिए ना कि जिनके अंदर गुरूर हो कि हम भी कोई रडार अच्छा वर डेवलप करेंगे या कोई हम ऐसी टेक्नोलोजी डेवलप करेंगे या हम देश के सुरक्षा में एक अच्छी स सब हुआ है और यह सवाल तो रहेगा कि इतिहास कारों ने क्या किया और क्या नहीं किया यह सवाल हमेशा पूछा जाता रहा है मैं समस्ता हूं कि यह समीची सवाले लगातार पूछा वी जाना चाहिए लेकिन यह सवाल सिक्षिकों से भी पूछा जाना चाहिए कि हमने किस तरह की नई पीड़ी किस तरह के नए समाज के निर्माण में सायोग कर रहे हैं क्योंकि हम समाज दिर्माता हैं अपने रूप में और सो माबाप से भी वो सवाल आएगा कि अब जीजा भाई क्यों नहीं होती और क्यों सिवाजी नहीं बनाये जाते आप्टराल मा का ही यह क्रेडिट मा को ही जाता है कि वो सिवाजी बनाती थी वो एक मा को ही क्रेडिट जायेगा कि जिसने नेता जी सुभास को पैदा किया था और पैदा करने से कुछ नहीं होता जिसने सुभास जी को बनाया होगा संसकारित किया होगा तो कम से कम अपने घरों से सुर्वाब कर सकते हैं और अपने विद्यालियों तक इस संदेश को लेके जा सकते हैं इस पर आप सभी को बहुत और शुख काम लाएं और इस बहुत सुंदर आयोजन के लिए पूरे SD कालेज परिवार को और इस पर अपना बहुत ही गंभीर और व्यापक विशय रखने के लिए हमारे साथी भाई डाक्टर बिरंदर घिर्लों को सिभी को बहुत दो शुख काम लाएं और बदाई धन्यवाद सर्ड और बहुत संदर और समवेदन शील प्रशन रखने के लिए भी इस सूरज को किसमें डेखा जो आज हम नहीं देखते हो बहुत समवेदन खिल परशन है उसके लिए भी आपका आभार और इस संचिप तिपनी के लिए और सावर्धन के wizard के लिए विचार क जन्मों जन्मों की बात है, निरंतर्ता हमारी परंपरा है, परंपरा का मतलब ही निरंतर्ता होती है, परंपरा को जड़ नहीं होती है, कभी जड़ परंपरा का मतलब ही निरंतर्ता है, तो उस निरंतर्ता में हमेशा संस्कार संस्कार रहे, दोश निकलते रहे और गुण चैनल जाया। में जरूर सुभाष चंद्र बोस्टी से प्रेणा लेकर के कोई ना कोई ने निर्मान के लिए अग्रसर होगा कोई नई चेतना उफर कर आएगी तो इनी सब शब्दों के साथ आप सब के प्रती बहुत-बहुत धन्यवाद आभार आप सब लोग जुड़े अपना समय दिया डॉक्टर अविनाज जी, डॉक्टर प्रमोद कुमार वाजपई जी प्राचारे में होते और उनके साथ जुड़े हुए मैडम अंजली और और कई सारे लोग सभी का नाम लेने के इस वक्तियां आविश्टा नहीं हैं लेकिन उन सब के प्रती मैं अपना आभार बैक करता हो और विशेश रूप से डॉक्टर विरेंदर सिंग धिल्नों जी का आज भी उन्होंने अपने इतिहास दृष्टी को सिद्ध किया है और मैं उनके सभी बातों का बहुत संबान करता हूं आदरपूरवक उनके बातों को स्विकार करता हूं कि उन्होंने बहुत सही दिश प्रति धन्यवाद ज्यापित करता हूं और इन्हीं सब शब्दों के साथ उन्हां सभी के प्रति आभार वेक्ट करते हुए और यह उमीद करते हैं कि हमारा राष्ट अग्रेसर होगा और हम सभी लोगों में संबार विक्सित होगा धन्यवाद आप लोग सब मीटिंग छोड़ सकते हैं लेकिन यदि किसी ने फॉर्म नहीं भरा है तो प्लीज फॉर्म भर दीजिएगा तो आप लोगों के सर्टिकेट पहुंच जाएंगे एंक्यू सर्थ एंक्यू एब्रिवन एंक्यू एब्रिवन ओके गुड़ लग की चाड़ है वरी थामी